सब्सक्राइब दोस्तों अभी शोशल मेडिया पे चारों तरब मुके सम्मानी जी के छोटे बेटे अनन्त अम्मानादी का मर्चेंट की प्रिवेडिंग की चडचा हो रही क्योंकि इस कारिकरम में 1200 करोड़ का करचा किया गया मार्क यकरुवार्क बॉल्यवर्ट की तमाम अस्तियां की जो भी बड़े भारत के नाम नाम थे चानेवाने नाम थे हैं इन्वाइट की चारब नहीं पाया कुछ आपने प्रिवेडिंग के कारण इस महंगी प्रीवेडिंग कारिक्रम की आपने पूरा एनलाइस करेंगे कुछ इस कारिक्रम का लोग एप्रिशियाट कर रहा है कुछ लोगों के पेट में भी दर्ध हो रहा है और हम लोगों को किस तरह शाधी यां करना चाहिए उसका की वी आपन बात जीत करेंगे शाथी युओ पहले तो मैं बता लेता हूं प्रीवेडिंग कारिक्रम एक आम जन जीवन के लिए उनके समझ में से यह वहार है आज कल प्रीवेडिंग का बड़ा ही ट्रेश्चनल चल रहा है प्रीवेडिंग ये कैसा कारिक्रम है जैसे कि नौर्मली तो हम जैसे लोग तो श लगा लगा के या दूसरे को एक पिक्चर की तरह दिखाने के गो रहता है लेकिन मुकेश अम्मानी जी ना केवल भारत के वलकि एसे माधिप के सबसे बड़े आदमी है तो इसको यह यूनीक बनाना चाहते थे और वो एक बिजनिस पती है तो हर मेमान को लाने के बीचे कोई कारण चुपा होगा जैसे कि बिल गेट्स अनतममानी जी को कोई चाचा जी नहीं है लेकिन उनके बीजनिस पार्टनर्सइप है मार्व जपरवर्ट के बीजनिस लिंक है और तो जियो से ने बागिना पे टिक हुए तो कहीं न कहीं एक रिलेशन्शिप होती है तो मैं यह कि इसमें प्रेम नहीं ता गणिश नहीं ता जो भी है लेकिन इस प्रिवेडिंग यूनिक बनाने के लिए मुकेश अमानीजे ने बहुत बड़ी बड़ी हस्तियू को बलाया और पैसा को पानी की तरे बहा हाय जाये वह रियाना को बलाया और रियाना को कुछ मिंटों की पर प्रोडेश तीनों कानों को यहां तक एक साथ लावी नहीं पायते बिता है लेकिन मुकेश अमानीजी की इस प्रोग्राम में तीनों कान एक एक मच पर फ़र्पोर्म करते नजर आ है खेर पैसा सब कुछ तो नहीं है लेकिन भी बहुत कुछ है इसलिए पैसा आर्ण करने पर द्यान देना से यह कि किसी पुर्शनी कहा भी था कि लड़का गोरा या काला या चुटा या बड़ा नहीं होता है पैस लड़का सिर्फ गरीव और अमीर होता है यहां पर में अनंत अमानीजी की हेल्थ के वारें बिल्कुल भी मजाब नहीं बनाना चलतों वह अच्छ यहां पर कुछ राधी का मर्चंट को लोग डोल कर रहे थे कि राधी का मर्चंट ने पैसे के लिए आप में एक बली नहीं है तो कि वह भी चोटे मोटे घर की नहीं है उसके बिता भी बिजनिस पती है और उनकी इक लोती बैटी है तो यहां लेकिन दोनों की कहते हैं कि दोनों बच्च्वन के दोस्त है इसलिए इसनों लोग साधी कर रहे है तो यह सा नहीं है की यह कर रही है ठीक है दे approximate फिर विरंट का मर्चंट की कंड़े GUY कर सितना मेंनैं अनंत अमानुंगी का जो हेल फश्नार्टी है वह लेकिन फिर भी कहते हैं लड़कियां हमेशा अपने से बहतर को तलास में रहती है जो भी है ठीक है दोनों की प्रिवेडिंग होज चुकी है और इस कार्क्रम को बहतर वाना निकले के पॉली हुट की अस्तियों को भी बुलाया गया और कार्क्रम को तीन दिन तक खुब इंज चाहिए कि का इस कार्क्रम को सबने बहुत अच्छे से इंज्वाइब किया कुछ लोग प्रॉल भी कर रहे है कुछ लोग एप्रेशियेट की जिए और बड़े बिजनीश पतियों से कुछ सीख लिजिए अगर कोई बिजनीश पति घराना इमानदारी शे गौवर्मनेंट को प्रोबले टेक्स देकर अगर पैसा कमा कर कुछ खर्च कर वी रहा तो उसे आंको क्या विक्कत है बलकि यहां पर मैं इंपोनेंट बात अब यह आती है जो भी है इनका प्रोग्राम हो चुका और जोलाई में शाधी होगी यहां पर मुकेश अम्मानी जी ने कितना पैसा खर्च किया होगा क्या बनुवान लगा सकते हैं तो यह तो सब सर्वे बता रहा कि 1200 फरोड रुपे इन्होंने खर्च किये गए तो यह मुकेश अम्मानी जी की संपत्ति का यांकि पेसे का कितना खर्चा जीरो और जीरो बन पर्चे यानि कि कुछ पेसा ही कुछ पेसा ही उनका यहां पर यानि कुछ रुपेई उनकी संपति कुछ रुपेई खर्च हुआ है जी हां दोस्तों लेकिन आंग जीवन में देखते हैं समाज का एक में डिकावा करेंगे कुछ कारक्रम तो करना ही होता लेकिन कुछ कारक्रम जिनकी जवर्वत नहीं होती दिकावा करने के लिए कुछ लोन लेके भी करजा करके भी साधी करते हैं दिखावे के चक्कर में यह नहीं किया रहा है जो बेशिक नीड है साधी कि वह तो करना ही चाहिए लेकिन दिखावा से आपको बचना चाहिए हाँ अगर अमारे पास पेशा है को हम चाहिए कितना है उससे क्या परख़ता है लेकिन करजा करके साधी करना फिर पुरी जिंदिकी उसकी इमाइज चुकाते रहे न यह तो एक बेवकुपी बड़ा कदा होगा ग्रामिल परिवेश में भी यही देखा लोग समाज के प्रेश प्रेश था कि बही देखो मुकेश अमानी साब के पास इतना प्यासा था तो उन्होंने इतने अच्छे से की है तो जो उनके समकव चाहिए उनसे कापी नीचे के जो बिजनिश बती लोग है तो वह भी ऐसे साधियां करते तो उसके पास पैसा होता है कुछ लोग लोग ले जीवन के नई प्लानिंग की जाती तो क्यों बढ़ाया जाए और जैसे की धेज वाला एक जो धेज प्रता होती है तो देज के वारे में तो क्या ही कहेंगे क्योंकि लड़की लड़की वी और लड़की के माता-पिता वी अपनी लड़की को बहतर घर में देना चाहते है तो जब भेतर गर्में देना चाहते हैं तो जो लड़का होगा वह भी भेतर होगा तो अगर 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 हमार अपने शंकक्ष लोगों में साधी करेंगे साया धेज कपड़ता थोड़ी कब होगी है अलागी ये कपड़ता बहुत ज्यादा इसमें सुधार हुआ है और आगे भी सुधार की अभी उम्मीदे जिन्दा है तो शातियों ये ता अनत अम्मानु रादी का वर्षण की साधी को चर्चा और उसी चर्चा से निकलकर हमको आदू कर्चा से बचना चाहिए अभी ठीक है